इस video में हम कक्षा 10 का prashnavali 9.1 का प्रश्न नंबर 1 और 2 को हल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, प्रश्न नंबर 1 में हमसे क्या कहा गया है, सर्कस का एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है जो अच्छी तरह से तनी हुई है और भूमि पर सीधे लगे खंभे के शिखर से बंधा हुआ है। यदि भूमि स्तर के साथ डोर द्वारा बनाया गया कोण 30 डिग्री का हो तो खंभे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे हम, हमें इस प्रश्न के लिए ये एक आकृति दी गई है। अब इस आकृति को ध्यान से समझिए। हमसे कहा गया है कि सर्कस का एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है। तो जो 20 मीटर लंबी डोर है वो हमारी ये वाली है जिसका नाम एसी है, ठीक है। तो हमसे आगे कहा गया है कि जो भूमि है, भूमि देखिए ये वाली है जिसका नाम बीसी है। तो भूमि पर एक खंबा खड़ा है, खंबा हमारा ये वाला है ए बी, ठीक है। तो इस खंबे का जो शिखर है ये, इसके साथ ये डोर बंधी हुई है और ये जो डोर है ये इस भूमि पर 30 डिग्री का कोण बना रही है। तो हमसे ये जो खंबा है इस खंबे की ऊंचाई पूछी गई है, यानी कि हमें इस ए बी की ऊंचाई बतानी है। अब ध्यान से देखना, जो हमारा ये त्रिभुज है ये एक समकोण त्रिभुज है, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें ये 90 डिग्री का कोण बन रहा है, इसीलिए ये त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है। तो इसमें हमारा क्या होता है कि समकोण के सामने वाली भुजा यानी कि ये हमेशा कर्ण होती है। इसके अलावा जो हमें इसमें कोण दिया गया होता है इसके सामने वाली भुजा लंब होती है। तो हमें ये कोण दिया है, इसके सामने वाली भुजा ये है, तो ये हमारा लंब हो जाएगा, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, आधार। तो देखिए हमें क्या बताना है, ये ए बी बताना है। तो ए बी हमारा लंब है, यानी कि हमें लंब बताना है कितना होगा। तो देखिए ये हम कैसे बताएंगे, इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर हम लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में, क्योंकि इस त्रिभुज का नाम ए बी सी है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो हमसे पूछा जाता है यानी कि जो हमें ज्ञात करना होता है उसको लेते हैं हम, और जो हमें दिया गया होता है उसको लेते हैं। तो हमें लंब बताना है, यानी लंब हमें ज्ञात करना है और कर्ण हमें दिया है, तो इन्हीं दोनों को हम हमेशा लेते हैं, चाहे कोई सा भी क्वेश्चन आए इस तरह का, ठीक है। तो देखिए, और दोनों को हम हमेशा बटे में लेते हैं। तो सबसे पहले लंब है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे लंब और बटे में हम लिखेंगे कर्ण। ध्यान देना मैंने क्या कहा कि जब भी आपका इस तरह का क्वेश्चन आए तो उसमें हम क्या करते हैं कि जो आपको ज्ञात करना होता है और जो आपको दिया गया होता है क्वेश्चन में, उन्हीं दोनों को आप इस तरह से बटे में लिखेंगे, ठीक है।
अब कई सारे स्टूडेंट्स के मन में ये डाउट आता है कि क्या हम लंब बटे कर्ण ही लिख सकते हैं, क्या हम कर्ण को ऊपर और लंब को नीचे लिख कर नहीं कर सकते हैं? तो इसका आंसर है आप बिल्कुल कर सकते हैं, आपका आंसर वही आएगा। ठीक है, तो देखिए अब इसको हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर ये हमारा लंब बटे कर्ण है, तो लंब बटे कर्ण जो होता है ये किसका अनुपात होता है वो हम कैसे पता करते हैं? इसके लिए हमारे पास एक ट्रिक है जो कि मैंने आपको चैप्टर नंबर एट की video में बताया था। वो ट्रिक है हमारा लाला आम लाया कच्चे कच्चे आम। अब यहाँ पर हम लिख देते हैं साइन, यहाँ कोस, यहाँ पर टेन, नीचे कोसेक, सेक और ये कोट। तो देखिए साइन है तो साइन का ही हमारा अनुपात लंब बटे कर्ण होता है, क्योंकि एल से लंब, के से कर्ण, तो लंब बटे कर्ण किसका अनुपात होता है? साइन का। तो इसीलिए ये हमारा साइन थीटा का अनुपात होता है। ठीक है, अब देखिए लंब है सबसे पहले, तो लंब तो हमें नहीं पता, यही हमें ज्ञात करना है। तो इसका नाम ए बी है, तो इसकी जगह पर हम ए बी लिख देते हैं, बटे में कर्ण, कर्ण हमें पता है 20 मीटर है, तो इसकी जगह पर 20 लिख देंगे, बराबर साइन थीटा, तो ये साइन लिखा, थीटा का मान हमें पता है 30 डिग्री, तो इस थीटा की जगह पर 30 डिग्री लिखेंगे। अब देखिए ये A B as it is बटे में 20 एज it is बराबर साइन 30 डिग्री है, तो साइन 30 डिग्री का मान कितना होता है? ये होता है हमारा एक बटे दो। अब इसके बाद हम इस ए बी का मान निकालेंगे, तो हमारा ये एक बटे दो एज it is, ये 20 इधर जाके गुणा में हो जाएगा क्योंकि इधर भाग में है। अब ये कटेगा, दो एकम दो, दो दहा बीस, तो ए बी बराबर क्या आ गया हमारा 10 मीटर। ठीक है, तो ए बी हमने 10 मीटर निकाला। ए बी हमारा क्या है, ये आप देख सकते हैं लंब है, और ए बी ही हमारा खंबा था और खंबे की ऊंचाई ही हमसे पूछा गया है क्वेश्चन में, इसीलिए हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं, अतः खंभे की ऊंचाई बराबर कितनी है हमारी 10 मीटर। ठीक है, यानी कि यही हमारा आंसर है। हमसे खंबे की ऊंचाई पूछा गया था तो इस तरह से हमने बता दिया। तो ये हो गया प्रश्न नंबर एक का सॉल्यूशन। अब चलिए प्रश्न नंबर दो को हल करते हैं। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, प्रश्न नंबर दो में हमसे क्या कहा गया है, आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है और टूटा हुआ भाग इस तरह से मुड़ जाता है कि पेड़ का शिखर जमीन को छूने लगता है और इसके साथ 30 डिग्री का कोण बनाता है। पेड़ के पाद बिंदु की दूरी जहां पेड़ का शिखर जमीन को छूता है 8 मीटर है। पेड़ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे हम, इसके लिए सबसे पहले जैसा जैसा हमें क्वेश्चन में कहा गया है उसके अकॉर्डिंग हम एक आकृति बना लेंगे, क्योंकि इस प्रश्न में हमें आकृति नहीं दी गई है। तो सबसे पहले हमें कहा गया है कि आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक पेड़ बना लेते हैं। मान लीजिए ये हमारा पेड़ है। ठीक है, अब कहा गया है हमें कि टूटा हुआ भाग इस तरह से मुड़ जाता है कि पेड़ का शिखर जमीन को छूने लगता है। तो मान लीजिए कि ये जो पेड़ है हमारा, ये हमारा यहाँ से टूट गया। अब टूटने के बाद ये कुछ इस तरह से नीचे गिर गया। ठीक है, तो ये हमारा गिर गया और ये जो है ये जमीन है। तो जो ये पेड़ है इसका यहाँ से टूट गया तो ये शिखर हो गया, तो टूटने के बाद इसका शिखर ये नीचे यहाँ आ गया और इस जमीन को छूने लगा। ठीक है, और इसके साथ 30 डिग्री का कोण बनाता है, तो यहाँ पर हमारा 30 डिग्री का कोण बन रहा है। अब आगे कहा गया है हमें कि पेड़ के पाद बिंदु की दूरी जहाँ पेड़ का शिखर जमीन को छूता है, तो पेड़ का पाद बिंदु हमारा ये हो जाएगा और पेड़ का शिखर जो है जो जमीन को छूता है वो ये रहा। तो ये कितना है 8 मीटर, यानी कि यहाँ से यहाँ तक कितना है ये 8 मीटर है। अब हमसे पूछा गया है पेड़ की ऊंचाई, यानी कि ये पूरी पेड़ की ऊंचाई हमें बतानी है कितने मीटर की होगी। सबसे पहले इसका नाम दे देते हैं, ये ए हो जाएगा, इसका नाम दे देते हैं बी और ये सी। अब देखिए क्या करेंगे इसमें हम, सबसे पहले ये जो हमारा त्रिभुज बन रहा है ए बी सी, ये एक समकोण त्रिभुज होगा, क्योंकि इस चैप्टर में हमारे जितने भी क्वेश्चन आएंगे उन सभी क्वेश्चन में जो त्रिभुज बनेगा वो सारा हमारा समकोण त्रिभुज ही बनता है। तो इसीलिए ये एक समकोण त्रिभुज हो जाएगा, त्रिभुज ए बी सी। अब देखिए हमें इसमें पेड़ की ऊंचाई पूछी गई है, तो पेड़ की ऊंचाई ये हमारी पूरी है, लेकिन ध्यान दीजिए यहाँ पर ए बी ये पूरा है। अब ए बी के बाद इतना जो हिस्सा है ये टूटने के बाद नीचे गिर गया। तो हम पेड़ की ऊंचाई बताने के लिए क्या कर सकते हैं कि जो ये ए बी और जो ये ए सी है इन दोनों को अगर हम जोड़ देंगे तो हमें पेड़ की ऊंचाई पता चल जाएगा। ठीक है, तो यही अब हम करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर अपने सॉल्यूशन में लिखेंगे हम त्रिभुज ए बी सी में। तो देखिए इस त्रिभुज में हमारा क्या होगा, सबसे पहले जो हमें ज्ञात करना है और जो हमें दिया गया है वो हम लेते हैं बटे में, है ना। तो देखिए इसमें हमें ये 8 मीटर दिया गया है। सबसे पहले देखिए ये हमारा कोण है जो कि 30 डिग्री है, तो इसके सामने वाली भुजा लंब होती है, यानी कि ए बी ये हमारा हो जाएगा लंब, ये हो जाएगा आधार, और इस समकोण के सामने वाली भुजा कर्ण होती है। तो ये हमारा हो गया। अब देखिए सबसे पहले हम ये ए बी ज्ञात कर रहे हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमें ए बी ज्ञात करना है, यानी कि ये लंब है तो लंब लेंगे और जो दिया है वो लेंगे, तो हमें आधार दिया है तो इसीलिए हम यहाँ पर लिखेंगे लंब बटे आधार। क्यों? क्योंकि लंब हमें ज्ञात करना है और आधार हमें दिया है। अब देखिए लंब बटे आधार, तो लंब बटे आधार किसका अनुपात होता है, ये होता है हमारा टेन थीटा का। ठीक है, तो ये हो गया। अब देखिए लंब ये हमें नहीं पता, तो इसका नाम है ए बी, तो इसीलिए इसकी जगह पर ए बी लिख देते हैं, बटे में आधार, आधार हमें पता है 8 मीटर, तो ये हमने लिखा बराबर टेन थीटा है, थीटा का मान कितना है 30 डिग्री, तो इसकी जगह पर 30 डिग्री लिखेंगे। अब ये A B as it is बटे में आठ बराबर टेन तीस डिग्री का मान कितना होता है, ये होता है एक बटे में रूट तीन। अब देखिए हम क्या करेंगे, ए बी का मान निकालने के लिए इसको यहीं पर रखेंगे, ये एक बटे में रूट तीन एज it is, ये आठ भाग में है, इधर जाके क्या हो जाएगा गुणा में, तो ए बी बराबर क्या आ जाएगा हमारा आठ बटे में रूट तीन। ठीक है, तो ये तो हमने ए बी का मान निकाल लिया, यानी कि ये, लेकिन हमें इस ए सी का मान भी निकालना है, तो ये भी हम निकालेंगे और फिर दोनों को जोड़ देंगे तो हमें पता चल जाएगा पेड़ की ऊंचाई कितनी है। तो देखिए बाकी का हम यहाँ पर कर लेते हैं, ये हमारा ए बी आ गया आठ बटे में रूट तीन। अब इसके बाद हमें ये ए सी निकालना है और ए सी हमारा कर्ण है तो ये हमें निकालना है, इसीलिए हम इसको लेंगे और जो हमें दिया है उसको लेंगे। तो ये हमें आधार दिया गया है आठ मीटर, तो इसको लिख लेते हैं हम आधार बटे में कर्ण है हमारा जो कि हमें ज्ञात करना है, तो कर्ण लिख लिए हैं। ध्यान दीजिए मैंने यहाँ पर क्या किया है इस बार कि जो हमें दिया गया है उसको तो मैंने ऊपर लिख दिया और जो हमें ज्ञात करना है उसको नीचे लिख दिया। इस तरह से भी हम कर सकते हैं, या फिर आप कर्ण को ऊपर और आधार को नीचे लिख करके भी कर सकते हैं, आपका आंसर सेम आएगा। तो देखिए आधार बटे कर्ण, तो ये किसका अनुपात होता है, ये होता है कोस थीटा का। अब देखिए आधार हमें पता है आठ मीटर बटे में कर्ण, कर्ण हमें नहीं पता, इसका नाम है एसी, तो इसकी जगह एसी लिखेंगे बराबर कोस थीटा, थीटा का मान है तीस डिग्री, तो ये आठ बटे AC as it is, cos तीस डिग्री का मान कितना होता है, ये होता है हमारा रूट तीन बटे दो। अब देखिए हमें इस एसी का मान निकालना है, तो एसी को इधर भेज देंगे तो ये हमारा आ जाएगा। अब ये आठ को एज it is लिखा, दो इधर जाएगा तो गुणा में हो जाएगा और रूट तीन इधर आके भाग में हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए ए सी बराबर क्या आ गया हमारा, ये आठ दूना सोलह बटे में क्या है रूट तीन, तो ए सी हमारा इतना आ गया और ए बी इतना आ गया। अब जो पेड़ की ऊंचाई है उसको बताने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम लिख लेते हैं पेड़ की ऊंचाई। तो देखिए पेड़ की ऊंचाई हमें कैसे पता चलेगा, इसके लिए हम जो ये ए बी और ए सी है इन दोनों को जोड़ देंगे, क्योंकि देखिए ये पूरा हमारा पेड़ की ऊंचाई था, तो यहाँ से टूटने के बाद इतना जो हिस्सा है ये नीचे गिर गया, तो इसीलिए हम इसको और इसको जोड़ देंगे तो हमें पेड़ की ऊंचाई पता चल जाएगा, यानी कि ए बी प्लस ए सी, इन दोनों को हमें जोड़ना है। तो ए बी कितना आया है, ये आया है आठ बटे में रूट तीन प्लस ए सी कितना आया है सोलह बटे में रूट तीन। तो देखिए सॉल्व करेंगे तो ये क्या आएगा, नीचे सेम है तो इसको एक बार लिखते हैं और ऊपर वालों को एज it is लिख देते हैं जब नीचे वाले हर सेम सेम हो। अब देखिए आठ प्लस सोलह चौबीस हो गया बटे में रूट तीन। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर जो हमारा ये आंसर आया है इसमें हर जो है वो रूट में है, तो हम हर को कभी भी रूट में नहीं छोड़ते हैं। तो इसके लिए क्या करेंगे, इस हर का प्रमेयकरण कर देंगे। तो इसके लिए हर जो है उसका ऊपर भी गुणा और नीचे भी गुणा करते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा चौबीस रूट तीन, इन दोनों का गुणा करेंगे तो, और नीचे रूट तीन गुणा रूट तीन, तीन आ जाएगा। तो ये हो गया तीन एकम तीन, तीन अट्ठे चौबीस, तो क्या बच रहा है हमारे पास आठ रूट तीन, यहाँ पर लगा देंगे मीटर, यानी कि आठ रूट तीन मीटर यही पेड़ की ऊंचाई है। ठीक है, तो इस तरह से ये हमारा प्रश्न नंबर दो का सोल्यूशन कंप्लीट हो गया। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया है। अगर आपको video अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल वाले पे क्लिक कर लेना, ताकि नेक्स्ट video जैसी अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। मिलते हैं फिर अगली video में, धन्यवाद।